जय हिंद दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे। आज हम अपना बिहार ज्योग्राफी का अगला पड़ाव करने वाले हैं। मैंने कल आपको बिहार की नदियों के बारे में पढ़ाया था, तो बिहार का अपवाह तंत्र में हमने बिहार की नदियाँ देखी थी। बिहार की नदियाँ में मैंने हिमालय नदियाँ और पठारी नदियों के बारे में आपको समझाया था और मैप के थ्रू हमने देखा था कि बिहार में कितने प्रकार की नदियाँ हैं, कौन सी सहायक नदी हैं, कौन सी उत्तर और दक्षिण में कौन कौन सी नदियाँ आती हैं। ये सारी नदियाँ, उसका उद्गम, उसका संगम और उसकी लंबाई, ये सारी चीज़ें हमने कल पढ़ ली थी और कल मैंने आपको गंगा नदी के बारे में भी बता दिया था। तो आज हम घाघरा नदी से इस क्लास को शुरू करते हैं। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। घाघरा नदी यह मानसरोवर तिब्बत के पास से निकलती है, बिहार के सिवान में प्रवेश करती है आपकी घाघरा नदी। उत्तर प्रदेश और बिहार की सीमा पर बहती हुई सारण में गंगा में जाके ये नदी मिल जाती है। तो जो घाघरा नदी है ये उत्तर प्रदेश और बिहार की सीमा बनाती है और ये सिवान में प्रवेश करती है बिहार में और सारण में ये गंगा नदी में जाके मिल जाती है। अन्य नाम जैसे सरयू मैदानी भाग में, गोगरा, करनाली नेपाल में। इसकी सहायक नदियाँ राप्ती, छोटी गंडक, शारदा, भेरी और सेती, ये सब इसकी सहायक नदियाँ हैं। गोगरा, करनाली नेपाल में इसका नाम है और सरयू इसका नाम है आपका मैदानी भाग में। अगर हम गंडक नदी की बात करें तो गंडक नदी को नारायणी मैदानी भाग में, सप्तगंडकी और शालिग्रामी नेपाल में नाम से जाना जाता है। गंडक की मुख्य शाखा धौलागिरी अन्नपूर्णिमा श्रेणी को पार करते समय गॉर्ज बनाती है। बिहार में भैंसालोटन जो पश्चिम चंपारण में प्रवेश करती है, कौन सी? गंडक नदी। यह नदी भी उत्तर प्रदेश और बिहार के बीच 45 किलोमीटर की सीमा बनाती है। इसकी सहायक नदियां जो हो गई वो आपकी काली गंडक, त्रिशूली और बूढ़ी गंडक इत्यादि हैं। इसमें मिलने वाले गोल गोल काले पत्थरों का शालिग्राम कहा जाता है। तो जो गोल गोल काले पत्थरों को शालिग्राम कहा जाता है। बाकी ये नदी आपकी जो पश्चिम चंपारण है बिहार का, वहाँ पे भैंसा लोटन जगह है, वहाँ पे ये प्रवेश करती है और नारायणी मैदानी भाग में इसका नाम है गंडक नदी का। बूढ़ी गंडक नदी सोमेश्वर श्रेणी के पश्चिम भाग से निकलकर पश्चिम चंपारण, पूर्वी चंपारण, मुजफ्फरपुर, समस्तीपुर, बेगूसराय जिले से बहते हुए अंत में खगड़िया जिले में गंगा नदी में ये नदी मिल जाती है आपकी बूढ़ी गंडक, सोमेश्वर श्रेणी के पश्चिम भाग से। इसका अन्य नाम सिकर रहना ऊपरी भाग में है, सिकर हना। इस, इसकी सहायक नदियाँ आपकी मसान, बालोर, त्यूर और घनौ धनौती आदि हैं।
बागमती नदी की अगर हम बात करें तो ये नेपाल में हिमालय के महाभारत श्रेणी से निकलती है। ये आपके नेपाल में महाभारत श्रेणी से ये निकलती है बागमती नदी। ये बिहार में सीतामढ़ी जिले में प्रवेश करती है और अंत में ये गंगा नदी में विलीन हो जाती है। पहले ये बूढ़ी गंडक में मिलती थी, लेकिन जब, लेकिन अब ये कमला नदी से मिलकर कोसी नदी में मिल जाती है। इसकी सहायक नदियाँ लाल बकिया, लखन देई, मनो, मनोहरा, अधवरा और विष्णु मूर्ति आदि हैं। नेपाल में इस नदी के तट पर काठमांडू एवं पशुपतिनाथ मंदिर स्थित है। तो बागमती नदी के तट पर ही आपका काठमांडू और पशुपतिनाथ मंदिर स्थित है और इसकी सहायक नदियाँ आपकी लखबगिया ये सब है। ये कमला नदी में आकर मिल जाती है। कमला नदी से मिलकर ये कोसी नदी में मिलती है और सीतामढ़ी जिले में ये प्रवेश करती है। कोसी नदी की अगर हम बात करें, ये नेपाल के उत्तर पूर्व में स्थित गोसाई स्थान से निकलती है। इसे नेपाल में सप्तकौशिकी कहा जाता है क्योंकि यह सात धाराओं से मिलने से बहती है। तो कोसी नदी को नेपाल में सप्तकोशिकी कहा जाता है क्योंकि यह सात धाराओं से मिलने से बनती है। कोसी नदी बिहार में सुपौल जिले से प्रवेश करती है और तथा कुर्सेला में गंगा नदी में ये जाकर विलीन हो जाती है। कोसी नदी अपने मार्ग परिवर्तन एवं बाढ़ के लिए फेमस है और इसे बिहार का शोक मतलब बिहार का अभिशाप भी कहा जाता है। तो कोसी नदी को बिहार का अभिशाप इसलिए कहा जाता है क्योंकि एक तो ये मार्ग परिवर्तन करती है, अपना रास्ता बदलते रहती है, जिसके चलते बिहार में हर साल बाढ़ आता है। इसकी सहायक नदियाँ अरुण, तोमर, लिखू, दूधकोसी, तमाकोसी, इंद्रावती और सोनकोसी आदि हैं। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं महानदी की। महानंदा नदी यह पश्चिम बंगाल के दार्जिलिंग जिले की पहाड़ियों से निकलकर किशनगंज, पूर्णिया, कटिहार होते हुए मालदा पश्चिम बंगाल में ये गंगा नदी में जाके मिल जाती है। तो महानदी आपकी कहाँ से निकलती है? पश्चिम बंगाल के दार्जिलिंग जिले से की पहाड़ियों से निकलती है और बिहार में ये किशनगंज होते हुए, कटिहार होते हुए पश्चिम बंगाल में मालदा में जाकर ये गंगा नदी में मिल जाती है। यह उत्तर बिहार की सबसे पूर्वी नदी है। तो उत्तर बिहार की सबसे पूर्वी नदी है ये। इसकी सहायक नदियाँ पेनौर, नागर, बालसर और मेची है। ठीक है, आगे हम बढ़ते हैं।
कर्मनाशा नदी, इसकी उत्पत्ति विंध्य पहाड़ियों से होती है और यह बिहार के उत्तर प्रदेश की सीमा निर्धारित करते हुए चौसा बक्सर में गंगा नदी से मिलती है। यह दक्षिण बिहार की सबसे पश्चिमी नदी है और कर्मनाशा नदी को अपवित्र नदी माना जाता है। तो कर्मनाशा नदी को अपवित्र नदी माना जाता है, ठीक है, याद रखिएगा। ये विंध्य पहाड़ी से होती है और बिहार में चौसा में ये गंगा नदी में जाके मिल जाती है। जल्दी जल्दी करते हैं। सोन नदी, यह मध्य प्रदेश के अमरकंटक पहाड़ियों के मैकाल श्रेणी से निकलती है। अमरकंटक नदी अमरकंटक पहाड़ियों से सोन नदी निकलती है और यह रोहतास बिहार के और या फिर गढ़वा जिले जो झारखंड है इसके बीच में बिहार में प्रवेश करती है। रोहतास भोजपुर होते हुए पूर्वी सीमा बनाते हुए मुनेर दानापुर में ये गंगा नदी में आकर मिल जाती है। सोन नदी कहाँ से? अमरकंटक पहाड़ी और गंगा नदी में मुनेर दानापुर। यमुना के बाद गंगा की दूसरी सबसे बड़ी ये नदी है आपकी सोन नदी। इसका प्रमुख सहायक नदी रिहंद, कन्हार और उत्तर कोयल है। रिहंद पे आपका एक डैम भी है। सोन नदी पर डेहरी बांध रोहतास, इंद्रपुरी बैराज रोहतास, बाणसागर बांध मध्य प्रदेश स्थित है। सोन नदी पर बने नहरी ने रोहतास भोजपुर में शुष्क मैदानों में बिहार में मुख्य चावल उत्पादन क्षेत्र में भी बनाया है। तो सोन नदी की इतनी सारे फीचर्स थे। अब बात करते हैं पुनपुन नदी। यह झारखंड के पलामू जिले से छोटा नागपुर पठार से निकलती है। बिहार में औरंगाबाद, जहानाबाद होते हुए फतुआ में ये गंगा नदी में आकर मिल जाती है। इसकी प्रमुख जो सहायक नदियां हैं पुनपुन नदी की, वो आपकी मोरहर, मादर और दरादा आदि हैं। ये दक्षिण बिहार की दूसरी प्रमुख नदी है। कौन सी? पुनपुन नदी। आगे हम बात करते हैं फल्गु नदी। यह हजारीबाग के पठार से निकलने वाली लीलाजन, निरंजन, निरंजना तथा मोहना नदियों से बनती है। अतः गया होते हुए फुनफुन नदी में मिल जाती है, जो गंगा की उपनदी है। गया में फल्गु नदी के पास विष्णु विष्णुपद मंदिर स्थित है और यह पितर पक्ष के दौरान लाखों की संख्या में हिंदू धर्म के तीर्थयात्री आते हैं। तो ये आपके लिए थोड़ा इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा कि गया में फल्गु नदी के पास ही आपका विष्णु विष्णुपद मंदिर है, जहां पर पितृ पक्ष के दौरान लाखों की संख्या में लोग हिंदू तीर्थयात्री आते हैं। फल्गु नदी पर भारत का सबसे बड़ा रबर डैम गयाजी डैम बना हुआ है। तो भारत का सबसे बड़ा रबर डैम गयाजी डैम कहाँ बना है? फल्गु नदी के तट पर, मतलब फल्गु नदी पर। फल्गु नदी के किनारे गौतम बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति हुई थी, तो ये आपका थोड़ा इंपॉर्टेंट है फल्गु नदी। क्यों? गौतम बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति, गयाजी डैम आपका बना है, विष्णुपद मंदिर पितृपक्ष के दौरान, और ये सारी चीज़ें आपकी दी गई हैं, ठीक है। हजारीबाग के पठार से निकलने वाली लीलाचन और मोहना नदियों से मिलकर बनती है।
अब ये देखिए, बिहार में नदियों के किनारे स्थित प्रमुख शहर। अगर हम पटना की बात करें तो पटना आपकी गंगा नदी पर शहर। अच्छा, इधर सोनपुर जो शहर है वो आपकी गंडक नदी पे मतलब बसी हुई है किनारे पे। मोकामा गंगा नदी के पास है। मुजफ्फरपुर आपकी बूढ़ी गंडक नदी, मुंगेर गंगा नदी, खगड़िया की बात करें तो बूढ़ी गंडक नदी, भागलपुर गंगा नदी, बक्सर गंगा नदी, छपरा घाघरा नदी, छपरा घाघरा नदी, समस्तीपुर बूढ़ी गंडक नदी, दरभंगा बागमत बागमती नदी, गया फल्गु नदी, फतुआ पुनपुन नदी, गंगा नदी, दरभंगा बागमती नदी, बक्सर गंगा नदी, छपरा घाघरा नदी, हाजीपुर गंडक नदी। तो ये हमने कुछ शहर और कौन से नदियों पर ये स्थित है शहर, उनके बारे में हमने पढ़ा। अब हम बात करते हैं बिहार की नदी घाटी परियोजनाएँ। बिहार की नदी घाटी परियोजनाएँ। जल प्रबंधन के उद्देश्य से बिहार में तीन बहुउद्देशीय परियोजनाओं का निर्माण किया गया। इन परियोजनाओं में बाढ़ नियंत्रण, सिंचाई प्रबंधन, जल संरक्षण, पर्यटन, परिवहन और ऊर्जा उत्पादन आदि को लक्षित किया गया है। तो चलिए आगे देखते हैं बिहार के बहुउद्देशीय परियोजना। सबसे पहले सोन नदी, गंडक नदी और कोसी नदी बहुउद्देशीय परियोजनाओं के बारे में हम पढ़ेंगे। अगर सोन नदी, सोन बहुउद्देशीय परियोजना के बारे में अगर हम पढ़ें तो सोन नदी परियोजना का निर्माण 1874 ईस्वी में डेहरी रोहतास में किया गया था। यह बहुउद्देशीय नदी परियोजना बिहार की सबसे पुरानी एवं प्रथम नदी घाटी परियोजना है। आपकी कौन सी? सोन नदी परियोजना। डेहरी के बारून के पास सोन नदी पर बाँध बनाकर दो नहरों और दोनों किनारे से निकाली गई है। तो ये आपके डेहरी के बारून के पास सोन नदी पर बाँध बनाकर दो नहरें दोनों किनारों से निकाली गई है। तो कौन सी दो नहरें हैं? पहला है पूर्वी सोन नहर और दूसरा है पश्चिमी सोन नहर। पूर्वी सोन नहर की बात करें तो इस नहर से औरंगाबाद, गया, जहानाबाद, अरवल और पटना को सिंचाई की जाती है पूर्वी सोन नहर से। और पश्चिमी सोन नहर की बात करें तो इससे रोहतास, कैमूर, बक्सर, भोजपुर आदि को सिंचाई की जाती है। तो ये जो सोन नदी है इसके यहाँ से दो नहरें बना दी गई हैं, जिससे एक नहर जो पूर्वी नहर है वो इन जिलों को सिंचाई देती है और जो पश्चिमी नहर है वो इन जिलों को क्या करती है, सिंचाई प्राप्त करती है। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। सोन नहर पर दो जला विद्युत केंद्र, डेहरी जल विद्युत केंद्र जो 6.6 मेगावाट तथा बाहरुन जल विद्युत केंद्र जो 3.3 मेगावाट स्थापित है। तो सोन नदी पर दो आपके जल विद्युत केंद्र हैं। पहला डेहरी जल विद्युत केंद्र जो 6.6 मेगावाट का है और दूसरा बारून जल विद्युत केंद्र 3.3 मेगावाट। बात करते हैं अपनी नई परियोजना के बारे में जो है गंडक बहुउद्देशीय परियोजना। गंडक परियोजना भारत एवं नेपाल की संयुक्त परियोजना है। इसका लाभ बिहार, उत्तर प्रदेश और नेपाल को मिलता है। गंडक परियोजना के लिए 1959 ईस्वी में नेपाल के साथ एक समझौता हुआ। इस परियोजना का कार्य 1960 ईस्वी में प्रारंभ हो गया। इस परियोजना के अंतर्गत भारत नेपाल पर भैंसालोटन के पास गंडक नदी पर बाँध का निर्माण कर जलाशय का निर्माण किया गया था। तो भारत और नेपाल की जो सीमा थी उस पर भैंसालोटन एक जगह है, वहाँ पर गंडक नदी पर बाँध का निर्माण करना गंडक बहुउद्देशीय परियोजना का एक मेन लक्ष्य था। यह बाँध या बराज वाल्मीकि नगर वाल्मीकि नगर के पास श्रेणी संगम के पास निर्मित है। तो त्रिवेणी संगम के पास ये निर्मित है। कौन सा? ये आपका बाँध। गंडक परियोजना के जलाशय से पूर्वी और पश्चिमी की ओर नहर निकलती है। पूर्वी गंडक, जैसे हमने पूर्वी पढ़ा था सोन, और यहाँ पे पश्चिमी गंडक, ठीक है। अब इन दोनों को हम देखते हैं कि पूर्वी गंडक और पश्चिमी गंडक क्या है। पूर्वी नहर तीन भागों में विभक्त है। पहला तिरहुत, त्रिवेणी और दोन शहर। तिरहुत, त्रिवेणी और दोन शहर में पश्चिम चंपारण, आपका पूर्वी चंपारण, मुजफ्फरपुर, वैशाली आदि के जिलों की सिंचाई होती है। पश्चिमी नगर जलाशय से नेपाल होकर निकलती है। नेपाल में सिंचाई के अतिरिक्त इसके निकलने वाले सिंचाई नहरों से उत्तर प्रदेश में गोरखपुर, देवरिया, बिहार में सिवान, सारण और सिंचाई होती है। तो नेपाल में सिंचाई के अतिरिक्त इसके जो पश्चिमी नहर का जो जलाशय है उसकी सहायक नहरों से उत्तर प्रदेश में गोरखपुर, देवरिया और बिहार में सिवान, सारण में भी सिंचाई होती है, ठीक है। इस परियोजना के तहत पूर्वी नहर पर 15 मेगावाट का जल विद्युत केंद्र स्थापित है और इस प्रकार का विद्युत केंद्र पश्चिम नहर पर भी बनाना है।
अब हम बात करते हैं अपना लास्ट कोसी बहुउद्देशीय परियोजना। कोसी परियोजना भारत और नेपाल की संयुक्त परियोजना है। इस परियोजना की स्थापना 1953 ईस्वी में की गई। इस परियोजना को 1954 ईस्वी में लागू किया गया। इस परियोजना के तहत हनुमान नगर बाँध, हनुमान नगर बाँध बनाकर, जो बाँध बनाकर नेपाल में जलाशय का निर्माण किया गया। इस परियोजना को 1965 ईस्वी में पूर्ण रूप से तैयार हुआ। कोसी पर निर्मित जलाशय से पूर्व एवं पश्चिम की ओर नहरों का निर्माण किया गया। तो देखते हैं पूर्व कोसी नहर और पश्चिम कोसी नहर। पूर्व कोसी नहर की अगर हम बात करें तो इससे अररिया, सुपौल और पूर्णिया आदि में सिंचाई और पश्चिम कोसी नहर से हमें दरभंगा, मधुबनी, सुपौल और बेगूसराय में सिंचाई का प्रावधान है, मतलब होती है। अब हम बात करते हैं जलपात की, ठीक है। तो जल प्राप्त, अगर जलप्राप्त की बात करें तो जब नदी की ढाल में अकस्मात परिवर्तन आने से नदी तीव्र वेग से पहाड़ से नीचे गिरती है तो उस जला, उसे जलप्रपात कहा जाता है। तो जलप्रपात जब नदी की ढाल अकस्मात परिवर्तन से होने से नदी तीव्र वेग से पहाड़ से नीचे गिरती है तो उसे हम कहते हैं। तो चलिए बिहार के कुछ प्रमुख जलप्रपात को देखते हैं और जिला देखते हैं कि कहाँ कहाँ ये है। सबसे पहले है ककोलत, ये आपका नवादा में है। दुर्गावती, दुर्गावती रोहतास, ये सबसे ऊंचा है। तो सबसे ऊंचा आपका जलप्रपात कहाँ है? दुर्गावती। कर्मनासा बक्सर में है। धुआंकुंड सासाराम रोहतास में। मझरकुंड सासाराम रोहतास। जीवारकुंड भोजपुर में है। तेलरकुंड तेलहर तेलहर कुंड आपका कैमूर में है। बिहार की प्रमुख झीलें, यहाँ पे झीलें दी गई हैं, यहाँ जिला दिया हुआ है। तो कांवर झील बेगूसराय, घोघा झील कटिहार, कुमेश्वर झील दरभंगा, घोड़ा कटोरा झील आपका राजगीर नालंदा, अनुपम झील कैमूर और सिमरी झील सहरसा। सिमरी झील सहरसा, जगतपुर झील भागलपुर, मोती झील मोतिहारी पूर्वी चंपारण, सैर्यामन बेतिया पश्चिम चंपारण, पीपरामन मोतिहारी पूर्वी चंपारण। तो मोतिहारी आपका पूर्वी चंपारण में है और बेतिया आपका पश्चिमी चंपारण में है, ठीक है।
अब हम बात करते हैं बिहार की प्रमुख नहरों के बारे में। नहर, नदी और इसके क्षेत्र जिससे जिसको फ़ायदा हो रहा है। तो अगर हम सबसे पहले बात करें त्रिवेणी नहर की, तो ये गंडक नदी पर है। तिरहुत नहर गंडक नदी पे है और दोन नहर गंडक पे। तो त्रिवेणी, तिरहुत और दोन ये तीनों नहरें आपकी गंडक नदी पे है। इससे हमें पश्चिम, पूर्वी चंपारण और मुजफ्फरपुर और वैशाली को क्या होता है, फायदा होता है। पूर्व कोसी, पूर्वी कोसी जो नहर है वो कोसी नदी पे है। अररिया, सुपौल और पूर्णिया जिलों को इससे फायदा मिलता है। पश्चिमी कोसी ये आपकी कोसी नदी पर है, दरभंगा, मधुबनी, सुपौल। राजपुर जो नहर है ये आपकी कोसी नदी पे है, इससे सहरसा, मधेपुरा और बेगूसराय को फायदा मिलता है। पूर्वी सोन से हमें सोन, पूर्वी सोन जो नहर है ये सोन नदी पे है। औरंगाबाद, जहानाबाद, पटना, गया, अरवल। पश्चिमी सोन की अगर हम बात करें तो ये सोन नदी पे है। रोहतास, भोजपुर, कैमूर और बक्सर जिलों को इससे फायदा आपका मिलता है। बिहार के प्रमुख जलकुंड, हाँ बिहार के प्रमुख जलकुंड इसको देख लेते हैं हम। अवस्थिति और जलकुंड, ठीक है। सबसे पहले राजगीर की बात करते हैं। राजगीर, तो राजगीर में आपका ब्रह्मा कुंड है, बिहार का सबसे गर्म जलकुंड है। कौन सा? ब्रह्मा कुंड। उसके बाद सप्तधारा कुंड, मखदुम कुंड, गोमुख कुंड, नान कुंड और सूर्य कुंड। तो याद रखिएगा कि बिहार का सबसे गर्म जल कुंड कौन सा है? ब्रह्म ब्रह्मकुंड, ठीक है, याद रखिएगा ब्रह्मकुंड बिहार का सबसे गर्म जलकुंड है जो राजगीर में है। अगर हम मुंगेर की बात करें तो लक्ष्मण कुंड, रामेश्वर कुंड, जन्म कुंड, सिंगार ऋषि कुंड, पंच तरकुंड, भरारी कुंड, भीम कुंड, ऋषि कुंड और सीता कुंड। तो सीता कुंड कहाँ है? मुंगेर में है, ठीक है। और गया की बात करें तो गया में आपका कौन सा कुंड है? अग्निकुंड। तो बिहार के प्रमुख जल कुंड के बारे में आज हमने पढ़ा और जो बिहार की मिट्टी है ये हमारा नया टॉपिक रहेगा। आज हमने आपको क्लास में बिहार के प्रमुख जल कुंड के बारे में बताया, जिसमें मैंने आपसे बताया कि बिहार का सबसे गर्म जल कुंड आपका ब्रह्म कुंड है। फिर हमने बिहार की प्रमुख नहरों के बारे में पढ़ा, फिर बिहार की प्रमुख झीलों के बारे में हमने पढ़ा, फिर बिहार के जल प्राप्त के बारे में हमने पढ़ा, फिर हमने जो बहुउद्देशीय परियोजनाएँ थीं उसके बारे में पढ़ा। तीन बहुउद्देशीय परियोजनाएँ थीं, कौन-कौन सी? एक थी सोन, गंडक और कोसी नदी पर। सोन, गंडक और कोसी नदी पर बिहार की नदी घाटी परियोजनाएँ थीं। उसके बाद हमने बिहार की नदियाँ और उसके किनारे स्थित जो प्रमुख शहर हैं उनके बारे में हमने चीज़ों को पढ़ा।
तो आपको अगर ये क्लास अच्छा लगा तो आप इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें अपने फ्रेंड सर्कल में, अपने दोस्तों को जो उनको फ़ायदा हो सके, जो बिहार की एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, BPSC की तैयारी कर रहे हैं। चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। और अगर आपको कोई प्रॉब्लम है या कुछ अगर आप सजेशन देना चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं, जिससे मैं आपके सजेशन को फॉलो करूं। और अगर आप ये भी बता सकते हैं कि हम आगे लाइन बाय लाइन या जो हम कर रहे हैं इसकी क्वेश्चन आंसर अगर करने हैं तो वो चीज़ें आप मुझे सजेस्ट कर सकते हैं। मिलते हैं अपने नए क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद।